आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं अगर आपके फोन में कॉल नोटिफिकेशन नहीं आ रहा है तो ये प्रॉब्लम कैसे ठीक करें तो यहाँ पर इसके लिए आप अपने फोन की सेटिंग्स ओपन करिए सेटिंग्स ओपन करने के बाद नीचे आईए नीचे आकर आएगा एप्स इस पर आप किलिक करिए उसके बाद उपर मैनेज एप्स पर किलिक करिए और ये मैनेज एप्स आपके फोन में एप मैनेजर या फिर एप मैनेजमेंट नाम से हो सकता है तो इसे ओपन करने के बाद अब आपके फोन के सारे एप आ चुके हैं, उसके बाद आप नीचे आएए, नीचे आकर आएगा यहाँ पर डाइलर, यहनि कि आपके मुबाइल का डाइलर जिससे कि आप कॉल करते हैं, जैसे कि आपके फोन में आएगा इस तरीके से, फोन के नाम से, तो इस पर आप किलिक करिए, और इस पर किलिक करके ऐसा पेज आपके सामने आएगा, और यहाँ पे आने का दूसरा तरीका है फोन के आइकन पे किलिक करके रखिए एक से दो सेकंड किलिक करके रखेंगे उसके बाद आएगा एप इन्फो इस पे किलिक करिए और एप इन्फो पे किलिक करके आप यहाँ पे आ सकते हैं अब नीचे यहाँ पर आएगा force stop इस पे किलिक करिए उसके बाद ok करिए उपर storage आएगा इस पे किलिक करिए और ये storage आपके phone में storage usage नाम से हो सकता है तो अब इस पे किलिक करके नीचे clear data पे किलिक करिए उसके बाद clear all data पे किलिक करिए उसके बाद ok पे किलिक करिए और अब back आईए यहाँ पर आएगा नीचे notification इस पर आप किलिक करिए और notification पे किलिक करिए अगर आपका उपर ये show notification या फिर allow notification लिकेशन आउन नहीं हैं तो इसे यहां से चालू करिए तो इसे चालू करने के बाद यह जो नीचे आप्शन आ रहे हैं इन सारे आप्शन को चालू करिए कुछ इस तरीके से यहां से इन सारे आप्शन को चालू करने के बाद बैक आईए फिर से बैक आईए और उसके बाद आएगा phone services इस पे click करिए force stop करिए ok करिए और इसका storage पे click करके clear data करिए और उसके बाद ok करिए back आईए अब check करिए इतनी setting करने के बाद आपके phone में call notification आने लग जाएगा और अगर problem ठीक नहीं होती है तो यहाँ पर manage apps या फिर app manager open करने के बाद उपर right side corner में 3 dot पे click करिए 3 dot पे click करके आएगा reset app preferences इस पे click करिए और reset apps पे click करके आपके phone का कोई data या फिर कोई app delete नहीं होगा बस यहाँ पर आपके applications की settings reset होती है तो reset apps पे click करके इस process को कर सकते हैं और उसके बाद आपका जो call notification है वो 100% show होना शुरू हो जाएगा वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक जरूर करें